कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, Solana के अंदर उसके प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा हमें रैली देखने को मिलता है। तकरीबन Solana जब एफ टी एक्स कोलैप्स हुआ था तब आठ डॉलर के ऊपर चला गया था। वहीं पे आज की तारीख में हम देखें तो Solana का प्राइस 55.33 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। और जहाँ पे एफ टी एक्स कोलैप्स हुआ था वहाँ से हम देखेंगे तो कितना ये पंप हुआ है। अब आठ डॉलर से हम कैलकुलेशन करेंगे कि अभी तक यहाँ पे Solana कितना प्रॉफिट दे चुका है, तो देखेंगे तो तकरीबन तकरीबन 600 परसेंट के आसपास Solana के अंदर हमें जंप देखने को मिलता है। अब कुछ लोग ऐसा कह रहे हैं कि Solana का प्राइस 100 डॉलर चला जाएगा, Solana में बुल रैली आ गया। जब भी, भी मैं प्रॉफिट बुकिंग के बारे में बताता हूँ तो कहते हैं कि सागर भाई गलत हो गया, काफ़ी पंप हो गया है और ये Solana का प्राइस 100 डॉलर तक रुकने वाला नहीं है। कुछ लोग मेरे को ये बताते हैं, मैं कहता हूँ कि बाइंग प्राइस के मैं पॉइंट दिखाता हूँ कि 25 पे लेना है, 20 पे लेना है, तो उन लोगों का ये कहना है कि Solana कभी भी 25 डॉलर वापस नहीं आएगा। अब थोड़ा सा टेक्निकल देखेंगे और कुछ और रीज़न दिखाएंगे कि क्यों मेरे को लगता है कि Solana अगेन एक अच्छे प्राइस के ऊपर मिल सकता है।
तो कितना कमा लेंगे आप? मेरे साथ जुड़ जाइए, मैं लोगों को बना देता हूँ।
तो Solana के अंदर हम बात करेंगे, पहला पॉइंट तो ये है कि Solana अभी ये प्राइस के ऊपर चल रहा है, एक रेजिस्टेंस के ऊपर है। फिलहाल दिख तो ऐसा रहा है कि जो रेजिस्टेंस है हमने लाइन पहले से लगा रखी है, दिख तो ऐसे रहा है कि रेजिस्टेंस है ब्रेकआउट हो चुका है। वीकली टाइम फ्रेम के अंदर है, दिख ऐसे रहा है कि ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो गया है, बट एक कैंडल से कभी भी कंफर्मेशन नहीं मिलता है। एटलीस्ट ये पचपन डॉलर से ऊपर दो वीकली कैंडल क्लोजिंग करता है तो चांसेस है कि और ज़्यादा ऊपर जाए, वो दो परसेंट चांसेस है। 98% चांसेस है कि Solana को यहाँ पे बड़ा रिजेक्शन मिल सकता है, क्योंकि इससे पहले पूरे के पूरे चार्ट में अभी तक हमने देखे छोटे-छोटे टारगेट वगैरह देखे, बट अब हम लंबा देखेंगे क्योंकि जो हम पहले बातें करते थे वो छोटे रेजिस्टेंस थे, बट अब हम क्रिटिकल रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे कि वहाँ पे प्राइस को क्रॉस करने के लिए बार-बार ट्राई करनी पड़ सकती है। वो क्रिटिकल जोन है Solana का पचास डॉलर से साठ डॉलर वाला जो लेवल है वो Solana के लिए वेरी क्रिटिकल है, क्योंकि अभी से पहले की हम रैली की बात करेंगे तो 2021 के अंदर Solana पहला रेजिस्टेंस लेता है तकरीबन पचपन डॉलर के आसपास, वहाँ से करेक्शन लेता है और तकरीबन सत्रह अठारह डॉलर के आसपास Solana का प्राइस गिर के आ गया था। उसके बाद दूसरी ट्राई करके इसको ब्रेकआउट किया था।
चलिए एक बार में नहीं मानेंगे। उसके बाद दूसरी बार जब Solana ने जब लूना वगैरह कोलेप्स हुआ था तब ब्रेकडाउन हुआ था, चौवन डॉलर का सपोर्ट एरिया था, ऊपर से जब नीचे आएगा तो सपोर्ट बनेगा, ब्रेकडाउन किया था, अगेन ऊपर जाने की काफ़ी कोशिश की बट नहीं जा पाया, रेजिस्टेंस लिया और गिर गया। तो दो बार बड़े टाइम फ्रेम के अंदर देखेंगे तो रेजिस्टेंस फेस किया था Solana ने 50 से 60 डॉलर के बीच में। तो यहाँ पे मैं मानता हूँ तब तक Solana यहाँ पे एक बार बड़ा रिजेक्शन लेगा और Solana के अंदर काफ़ी बड़ा गिरावट आने के चांसेस हैं। छोटा मोटा गिरावट नहीं आएगा, तीस परसेंट के आसपास, तीस परसेंट से ज़्यादा का गिरावट मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि मैं बाइंग पॉइंट यही दिखाऊंगा बार बार पच्चीस डॉलर के आसपास का लेवल, उसके ऊपर Solana का प्राइस आने के चांसेस है और मैं भी वहाँ पे ही बाइंग करना चाहिए, वो सेफ बाइंग है। अगर नहीं आता है तो भी प्रॉफिट बुकिंग बनता है, क्योंकि आप प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। हम प्रॉफिट बुक करने के लिए तो आए हैं, ऐसा थोड़ी ना है कि Solana 25 पे नहीं आया तो क्या करेंगे आप, तो कोई और कॉइन में घुस जाने का, बट प्रॉफिट बुक करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब एक ऐसे लेवल के ऊपर आ गया है, रिजेक्शन मिलेगा तो कुछ शॉर्ट टर्म के अंदर भी Solana का प्राइस तीस डॉलर से नीचे जाता हुआ हमें नज़र में आ सकता है। तो ये हो गया टेक्निकली। अब हम फंडामेंटल्स बात करेंगे। Solana प्रोजेक्ट तो स्ट्रॉन्ग है, ऐसा नहीं कि पूरा प्रॉफिट बुकिंग, आप चाहे तो eighty percent seventy percent at least profit booking बनता है। अब अच्छा प्राइस यहाँ पे मेरे को लगता है तब तक अच्छा खासा प्राइस के ऊपर पहुँच चुका है, ऑलमोस्ट छः सौ परसेंट रिटर्न कुछ ही टाइम के अंदर देखेंगे। यहाँ से ये टाइमिंग निकालेंगे तो एक साल के आसपास का टाइमिंग हुआ है और छः सौ परसेंट प्लस हुआ है। दूसरा जो फंडामेंटल्स बात करेंगे तो फंडामेंटल्स देखेंगे तो हम थोड़ा पीछे चले जाते हैं। एफ टी एक्स जब कोलेप्स हुआ था नवंबर महीने के अंदर, तो एफ टी एक्स के पास अभी, अभी हाल कौन से कॉइन उसके पास होल्डिंग में थे, तो उसके अंदर एफ टी टी खुद के नेटिव टोकन थे। दूसरी बात कि उसके पास Solana काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग थे, तो Solana पंप हुआ, जैसे पंप होता गया वहाँ पे एफ टी एक्स का वॉलेट है, आप भी ब्लॉकचेन के ऊपर देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ नौ तारीख के दिन, मतलब नौ नवंबर के दिन Solana जो ट्रांसफ़र हुआ है दिस अकाउंट, मतलब कि यहाँ पे पहले लिखा आता था एफ टी एक्स, एफ टी एक्स का वॉलेट एड्रेस मैं पहले से सेव करके रखा हूँ, इसके वॉलेट एड्रेस से ट्रांसफ़र हुआ है ए एड्रेस के अंदर, मतलब कि सेंट्रलाइज एक्सचेंज के अंदर हो सकता है साढ़े सात लाख Solana. उससे पहले देखेंगे तो एफ टी एक्स अपने वॉलेट से दूसरे वॉलेट के अंदर या तो दूसरे एक्सचेंज के अंदर ढाई लाख Solana ट्रांसफ़र करता है। उससे पहले वो ढाई लाख Solana ट्रांसफ़र करता है। उससे पहले देखेंगे तो सात तारीख के दिन साढ़े सात लाख Solana, उससे पहले छः तारीख के दिन चार लाख Solana, उससे पहले देखें छः तारीख के दिन और दो ट्रांजैक्शन हुए साढ़े सात लाख Solana, तीन तारीख के दिन पाँच लाख Solana। ओनली माइनस के आंकड़े यहाँ पर आपको दिख रहे हैं तीन लाख Solana।
ढाई लाख Solana, तीन लाख Solana दो तारीख के दिन। तो ऐसे ट्रांजैक्शन कब से होना शुरू हुए हैं मैं ऑलरेडी एक बार दिखा चुका हूँ कि यही महीने के अंदर से, पहले दूर दूर तक ये लोग ट्रांजैक्शन नहीं करते थे, यही महीने के अंदर मैं लास्ट वाला ट्रांजैक्शन दिखाता हूँ। तो ये लास्ट वाला ट्रांजैक्शन है 24 अक्टूबर 2023 के दिन पहला ट्रांजैक्शन यहाँ पे होता है, one lakh fifty eight thousand Solana transfer होता है एफ टी एक्स वॉलेट से एक कोई दूसरे वॉलेट एड्रेसेस या तो सेंट्रलाइज एक्सचेंज हो सकते हैं। तो पहला ट्रांजैक्शन हुआ था 24 तारीख को, 24 अक्टूबर। तो अब प्राइस देखते हैं कि 24 तारीख को Solana का प्राइस क्या था। मेरे को ऐसा खुद को लगता है कि Solana पंप कराने का रीज़न ही है F T X. F T X के पास ज़्यादा होल्डिंग थी, इस वजह से इस लोगों ने कुछ पंप कराया और उसको प्राइस अच्छा खासा लेने के लिए, प्रॉफिट बुक करने के लिए या तो फिर उसका वैल्यू बढ़ाने के लिए, ये भी हो सकता है। तो 24 तारीख का डाटा देखते हैं। तो 23-24 तारीख के आसपास यहाँ पर Solana का प्राइस हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट पहुँच चुका था। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएंगे ए लेवल के ऊपर जो कि 34 डॉलर। तो 34 डॉलर जैसे Solana का प्राइस पहुँचता है वहाँ पे ट्रांजैक्शन बड़े-बड़े ब्लॉकचेन के ऊपर होना शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब ये हो सकता है कि एफ टी एक्स ने चौंतीस डॉलर के ऊपर भी प्रॉफिट बुक किया है, फिर 43 के ऊपर गया वहाँ पे भी प्रॉफिट बुक किया है, और ये मान के चलिए कि यहाँ 60 के आसपास भी इस लोगों ने Solana को सेल किया है। मतलब पंप भी करते जा रहे हैं और पार्ट में एग्जिट भी ले रहे हैं, ऐसा हो सकता है। और यहाँ पे एक कंफर्मेशन और है कि इन लोगों ने पहला प्रॉफिट बुकिंग यहाँ से किया है 32 के आसपास, तो Solana आसानी से 33 32 आ सकता है, 33 32। ये तो मैं इतना ही नहीं, मैं तो ज़्यादा बता रहा हूँ कि 25 तक आएगा, बट यहाँ पे एफ टी एक्स के हिसाब से हम चलेंगे तो 32 34, क्योंकि उन लोगों ने वहाँ पे बेचा है। बेचा इसका मतलब कि वहाँ दूसरी बार आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी उन लोगों ने वहाँ पे बेचा तो है, अगर वापस वो ख़रीदना चाहते हैं तो फिर ऊपर से एवरेज करेंगे और 34 से भी नीचे ले जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो 34 पे तो एक बार प्रॉफिट बुक मार चुके हैं, एक बार ट्रांजैक्शन कर चुके हैं। और आपको क्या लगता है, क्या ये एफ टी एक्स के पास इतनी ज़्यादा होल्डिंग थी इसलिए Solana, बिटकॉइन और एफ टी टी को पंप कराया, या तो रीज़न कुछ और ही थे? आपको क्या लगता है कमेंट में बताना है। बाकी अभी आप सौ सौ डॉलर की बातें कर रहे हैं, इतना तो मेरे को अभी पॉसिबल नहीं लग रहा है। और ये रेजिस्टेंस ब्रेक भी होता है तो भी दूसरा रेजिस्टेंस आ जाता है seventy six dollar, but seventy six के भी चांसेस कम है मेरे को लगता है कि सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री ये जो भी गया है यहाँ पे, यहाँ से रिजेक्शन के चांसेस है और यहाँ से रिजेक्ट होगा तो सीधा सीधा Solana पच्चीस डॉलर के आसपास के चांसेस रहते हैं। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं वीकली टाइम फ्रेम के अंदर ओपन किया है। अगर आप तो भी बुलिश है तो एक बार थोड़ा कंफर्मेशन के साथ काम कर सकते हैं, एक आध दो वीक दस बारह दिन की बात है, क्योंकि स्पॉट में उतना अगर आप वेट करेंगे तो यहाँ पे पता चल जाएगा कि क्या Solana इसके ऊपर सस्टेन करता है या नहीं करता है। मैं एक तरफा एनालिसिस कर रहा हूँ, मेरे को लगता है कि ये पच्चीस आएगा, बाकी आप अपने हिसाब से एनालिसिस कर सकते हैं। मेरे को ये भी लगता है कि यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए और अगर पच्चीस नहीं भी आता है तो कोई दूसरे कॉइन के अंदर ट्रांसफ़र हो जाना चाहिए। काफ़ी अच्छा पंप हुआ है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, तो टाइम पे प्रॉफिट बुक करना very clear and very important है। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं।